राधे राधे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम टी अक्षर से शुरू होता है उनके लिए 2024 से 2030 तक का समय कैसा रहेगा, इन सात वर्षों में इनके जीवन में क्या-क्या होने वाला है। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। वीडियो के लास्ट में आने वाले समय का एक टोटका है तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। मित्रों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार रहेगा। आने वाले वर्षों में प्रेम संबंध के मामलों में आपके समय का साथ, भाग्य का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आप में से जो भी लोग आने वाले वर्षों में प्रेम संबंध की शुरुआत करना चाहते हैं तो प्रेम संबंध को शुरू करने के दृष्टिकोण से आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। और आप में से जो भी लोग पहले से प्रेम संबंध में हैं तो आने वाले वक्त में आपको अपने संबंध में बहुत ज़्यादा ईमानदार और वफादार होना होगा और अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका के साथ में आपको छल कपट बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर अपने प्रेम संबंध में आप ईमानदार नहीं होते हैं, अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका के साथ में अगर कोई भी छल कपट करते हैं तो आपको परेशानी का सामना, मनमुटाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा और आपके पार्टनर आपका साथ नहीं देंगे। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना है। दोस्तों, अगर आपके शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय एकदम शानदार होगा। आने वाले वर्षों में अगर आप सही तरीके से पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई के क्षेत्र में अगर अपने एकाग्रता पर में आप काम करते हैं, अपने समय को अगर आप बर्बाद नहीं करते हैं तो आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। परंतु आपकी संगति जो है वो कुछ गलत लोगों के साथ में हो सकती है, तो अपने संगति पर में आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी संगति बिगड़ जाती है तो पढ़ाई से आपका मन हट जाएगा और आपकी जो एकाग्रता है वो कहीं ना कहीं भंग हो जाएगी। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना है। मित्रों, आप में से जो भी लोग आने वाले वर्षों में पढ़ाई के कारण अपने घर से दूर किसी और शहर में, किसी और राज्य में या किसी और देश में जाना चाहते हैं तो घर से बाहर जाने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। दोस्तों, इसके बाद है आपका कैरियर। तो कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो एकदम शानदार होने वाला है। आप में से जो भी लोग अब तक बेरोजगार हैं, जिनके पास में कोई काम नहीं है, तो उनको चिंता नहीं करना है। आने वाले वर्षों में अगर आप काम की तलाश करते हैं तो आपको अच्छे काम की प्राप्ति होगी और अच्छे जगह पर आपको नौकरी अवश्य लगेगी। लेकिन दोस्तों, आप में से जो भी लोग नौकरी पहले से करते आ रहे हैं तो आपको अपने नौकरी के क्षेत्र में लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको आपके बॉस के द्वारा, आपके सीनियर के द्वारा आपको जो काम दिया जाए उस काम को करने में आपको लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि अगर उनके द्वारा दिए गए काम को करने में आप लापरवाही करते हैं, काम चोरी करते हैं, तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना है। और आप में से जो भी लोग आने वाले वर्षों में नौकरी के क्षेत्र में अपना ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं, तो ट्रांसफ़र के दृष्टिकोण से भी आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। मित्रों, इसके बाद है आपका आर्थिक जीवन। तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए एवरेज होगा। आपकी जो कमाई होगी वो तो बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, परंतु कमाई बढ़ने के साथ-साथ आपका जो फिजूल खर्ची है, आपका जो फालतू का खर्च है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। और फिजूल खर्ची बढ़ने से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अगर पॉसिबल हो तो अपने फिजूल खर्ची पर में आपको कंट्रोल करना चाहिए, अन्यथा आपके परिवार में आपको तनाव का सामना, मनमुटाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना है। दोस्तों, अगर आपके उपाय की बात की जाए तो प्रत्येक दिन आपको भगवान सूर्य के सूर्याष्टक का पाठ करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी और आपका आने वाला समय शानदार हो जाएगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर दिया होगा। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी। धन्यवाद।